हेलो नमस्कार, welcome to InculcateLearning. आज हम बात करने वाले हैं ली एस schulman, जो इनका पॉइंट ऑफ व्यू है किसके बारे में, अंडरस्टैंडिंग ऑफ टीचर का जो Knowledge Base है उसके बारे में, यानी knowledge base of teacher education. So इसकी स्टोरी थोड़ी सी जान लीजिए। अमेरिकन साइकोलॉजी एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं ये। इन्होंने क्या किया, 1986 में schulman ने साइक्स के साथ मिलके एक डेफिनेशन दी Knowledge Base of teachers की, ठीक है। Teacher education में Knowledge Base क्या होना चाहिए उसकी डेफिनेशन दी। उसी सेम साल और उन इन दोनों ने मिलके क्या किया, एजुके इसकी डेफिनेशन के साथ साथ आठ कैटेगरीज जो है वो डिवाइड कर दी। ये आठ कैटेगरीज आपको याद रखने की मुझे लगता नहीं है ज़रूरत है, रीज़न मैं अभी बताती हूँ, क्योंकि इसके बाद 1986 में ही schulman ने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया अगेन, ठीक है। ये आठ इन्होंने मिलके दी थी और ये तीन जो है इन्होंने बाद में 1986 में खुद से अकेले दी। और वो तीन अकेले वाली कैटेगरीज कौन सी हैं, content knowledge, general pedagogical knowledge और करिकुलर नॉलेज, ठीक है जी। अगर आपको इनमें से कुछ नहीं दिख रहा हो तो टेंशन की बात नहीं, मैं आपको बोल के बता रही हूँ, आप वो सुन लीजिए, ठीक है। सो ये तीन तरीके की नॉलेज की बात की इन्होंने। उसके बाद 1987 में schulman ने खुद से फिर से अकेले, जैसे इन्होंने मिलके दी थी किसी के साथ, यहाँ पे फिर से अकेले इन्होंने सात कैटेगरीज अगेन डिसाइड की, बताई, ठीक है। सो इसलिए क्योंकि हमसे schulman का पॉइंट ऑफ व्यू पूछा गया है, सो यहाँ पे जो मिक्स्ड पॉइंट ऑफ व्यू है वो I don't think हमें याद रखने की जरूरत है, क्योंकि कितना ही क्रैम करेंगे या कितना याद रखेंगे, राइट। सो 1986 में तीन कैटेगरीज दी थी, वो तीन की तीन ये थी, इसमें फर्दर ऐड करके इन्होंने सेवन कैटेगरीज बना दी। सो, अगर आज की डेट में हमसे पूछेगा कोई कि schulman की नॉलेज के बेसिस पे क्या कैटेगरीज उन्होंने टीचर के Knowledge Base के उस पे की बनाई है, वो कौन कौन सी कैटेगरीज हैं, वो ये सात कैटेगरीज हैं, ठीक है जी। इसके पहले जो हमने habermas किया था उसमें तीन कैटेगरीज हैं, जो बाद में deng और luke का जो हम करेंगे Knowledge Base, जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू करेंगे, तो उसमें भी हमारे पास तीन कैटेगरीज निकल के आएंगी। तो ये सात, तीन और तीन आप याद रखेंगे। अब जो है ये इनका मतलब क्या है, ये जो सात कैटेगरीज हैं, right. So knowledge, content knowledge, obviously कोई भी अगर टीचर है या हम teacher education में चीजें इंक्लूड कर रहे हैं, सो कंटेंट की नॉलेज तो होनी चाहिए ना। जैसे हर जगह हम यूट्यूब पे भी बोलते हैं content is king, so content की नॉलेज होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट है जनरल पेडागोजिकल नॉलेज। अब जब आप टीचिंग एग्जाम्स देते हैं, मान लीजिए आपने टेट दिया, सी टेट, कोई भी टेट दिया, ठीक है, उसमें आपको पेडागोजी पूछी जाती है, वो क्या है, जनरल पेडागोजी है। लेकिन आपके सब्जेक्ट की जब हम बात करते हैं, जब आप B.Ed करते हैं उस टाइम पे नॉर्मल सब्जेक्ट के साथ साथ आपके पास आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट की पेडागोजी होती है, जैसे pedagogy of physical sciences, pedagogy of Hindi, Sanskrit, वो सारी चीजें होती हैं। सो जो जनरल पेडागोजी है ना, जो आपके हर एग्जाम में पूछी जाती है, जैसे सी टेट में थर्टी मार्क्स की है, वो जनरल पेडागोजी है, ठीक है जी। सो वो नॉलेज होनी चाहिए। करिकुलर नॉलेज होनी चाहिए, यानी करिकुलम से रिलेटेड या जो आप पढ़ा रहे हैं या क्या कोर करिकुलम है उन सब चीज़ों से रिलेटेड नॉलेज होनी चाहिए। फोर्थ है पीसीके पेडागोजिकल कंटेंट नॉलेज। ये पीसीके आपको schulman के साथ याद रखना है कि ये, ये टर्म जो है वो इनके साथ हमेशा जुड़ी रहती है और इन्हीं के उस पर पूछी जाती है। हो सकता है पूछ लें पीसीके किसने दी, ठीक है, या ये पूछ लें पीसीके की फुल फॉर्म क्या है या पीसीके का मतलब क्या है। सो वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। सो पीसीके क्या हो गया, पेडागोजिकल कंटेंट, यानी कि ये पेडागोजी और कंटेंट को मिला के अगर हम बनाएं तो पेडागोजिकल कंटेंट नॉलेज हो गई। और ये पेडागोजिकल कंटेंट नॉलेज क्या है कि आपके कंटेंट के साथ साथ पेडागोजी, यानी आपके सब्जेक्ट को आप कैसे पढ़ाएंगे, सो वो चीज़ें इसमें आ जाएंगी। क्योंकि मेन मकसद क्या है, ये पॉइंट ऑफ व्यूज जब हम टीचर के Knowledge Base से रिलेटेड पढ़ रहे हैं teacher education में, सो मेन मतलब तो यही है ना कि कैसे समझाएंगे, किस तरीके की नॉलेज एक टीचर की होनी चाहिए, राइट। फिफ्थ है knowledge of learners and their characteristics. अब एक टीचर को लर्नर की कैरेक्टरिस्टिक्स भी पता होनी चाहिए, तभी वो समझा पाएंगे या कौन से मेथड्स वो यूज करेंगे। सो वो चीज़ें मैनेज करने के लिए टीचर को लर्नर के बारे में भी पता होना चाहिए। Knowledge of educational context, education से रिलेटेड या बाकी चीज़ों से रिलेटेड जो कॉन्टेक्स्ट है, सो वो नॉलेज भी होनी चाहिए। Knowledge of purpose, educational purpose, educational values और उनके हिस्टोरिकल और philosophical basis. So overall knowledge जो है वो पर्पस से रिलेटेड होनी चाहिए कि क्या पर्पस है पढ़ाने का या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। सो वो सारी चीज़ें, ये सात कैटेगरीज जो है वो schulman ने दी हैं। अब इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट चीज निकल के आती है पीसीके, पेडागोजिकल कंटेंट नॉलेज। उसमें हम क्या चीज इंक्लूड करते हैं? सो पीसीके में जो चीजें हम इंक्लूड करेंगे वो होंगी most regularly taught topic in one subject area, क्योंकि हम इसमें पेडागोजी और कंटेंट को मिला के एक नॉलेज बता रहे हैं, pedagogical knowledge, content knowledge, right. So उसमें आपका जो पर्टिकुलर यानी कि जो बिल्कुल आपका सब्जेक्ट एरिया है उसमें जो बेसिक यानी रोज पढ़ाई जाने वाली चीजें हैं वो जो है आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके Knowledge Base की बात हो रही है कि आप कैसे पढ़ाएंगे। सो वो कंटेंट और पेडागोजी दोनों मिक्स आ रहा है इसमें। एक तो आपको कंटेंट आना चाहिए और एक आप उसको पढ़ाएंगे कैसे। फिर है most useful form of representation of ideas, यानी कि जो आपके आइडियाज हैं आप उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। सो वो फॉर्म आपको आनी चाहिए मोस्ट यूजफुल, यानी अच्छे से आपको समझ आना चाहिए कि आप क्या समझा रहे हैं। बेसिकली आपको एक इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनना है, एक इफेक्टिव टीचर बनना है। और अगर आपको ध्यान हो तो हमने एक इफेक्टिव टीचर में क्या बात की थी, एक बेसिक स्किल्स की बात की थी, कंटेंट और पेडागोजी, इन दो तीनों की बात की थी। यहाँ पे भी पेडागोजी और कंटेंट की बात हो रही है।
Most powerful analogies, illustration, examples, explanations and demonstrations. So same वही चीज़ आ गई कि आप कैसे करवाएंगे, क्या एनालॉजीज प्रेजेंट करेंगे कि बच्चों को नहीं समझ आ रहा तो कैसे कंपेयर करके चीज़ों को समझा सकते हैं डेली लाइफ से या बाकी चीज़ों से रिलेटेड, आप कैसे एग्जाम्पल्स इलस्ट्रेट करेंगे, क्या क्या किस तरीके से आप एक्सप्लेनेशन देंगे और जो है डेमोन्स्ट्रेशन क्या रहेगा। फिर है way of representing and formulating subjects that makes it comprehensive. So आप उस सब्जेक्ट को किस तरीके से करवाएंगे या फॉर्मुलेट करेंगे, बनाएंगे कि बच्चों को अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है। सो वो कॉम्प्रिहेंसिव हो जाए दूसरे बच्चे के लिए या दूसरे पर्सन के लिए जो सीख रहा है आपसे, लर्नर के लिए, वो जो है नॉलेज आपको होनी चाहिए। ये पॉइंट्स हम जो है पेडागॉजिकल कंटेंट नॉलेज में इंक्लूड करते हैं। सो, ये schulman का पॉइंट ऑफ व्यू था जिसमें सात कैटेगरीज में जो है ये डिवाइड करते हैं नॉलेज को। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पीसीके है, इन्होंने 1986 में ये तीन पार्ट दिए थे, उसके बाद जो है 1987 में सेवन कैटेगरीज बना दी इन्होंने। सो, ये था schulman का पॉइंट ऑफ व्यू। अगर आपको वीडियो समझ आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कुछ समझ ना आया हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, बिकॉज इंपॉर्टेंट है, right. So this was all about today. Thank you so much for watching.